सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम दीपक और आप सभी का स्वागत है Deepak graphic Hindi YouTube channel पे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप कर सकते हैं ब्लेंडर में compositing, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चाहे आप एक मॉडलर हैं, चाहे आप एक एनिमेटर हैं, आपको compositing बहुत ही ज़रूरी है। तो उसको आप कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप ब्लेंडर में compositing अच्छी कर सकते हो। आपको फोटोशॉप वगैरह में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप ब्लेंडर में ही चीज़ों को यहाँ पे बेसिकली कलर करेक्शन से लेकर और बाकी सब चीज़ जो भी आपको करनी है, आपको कोई टेक्सचर लगाना है या आपको कोई लोगो लगाना है, आप डायरेक्टली यहीं पे वो सब चीज़ें कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में आपको जानेंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक फाइल है ब्लेंडर की, एंड ये कुछ ऐसे एनिमेटेड फाइल, अगर आप भी चाहते हैं ऐसे कुछ फाइल को लाइक यूज़ करना, इस पर प्रैक्टिस करना, तो इसकी इस फाइल को आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। आपको जाना है बेसिकली गूगल पर, यहाँ पे आपको जस्ट सर्च करना है Deepak graphic dot com, या फिर आप डायरेक्टली Deepak Graphics को सर्च कर सकते हैं। जैसे आप Deepak Graphics को सर्च करेंगे उसको आपको पहली वेबसाइट मिलेगी, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको हमारा Blender basic to advance course मिलेगा, जिसको आपको क्लिक करना है। जी हाँ गाइस, हमारा एक Blender basic to advance course है। अगर आप भी अपने ब्लेंडर की स्किल्स को इंप्रूव करना चाहते हैं तो हमारे कोर्स ले सकते हैं। इस पर भी ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है एंड आपको उनतीस सौ का कोर्स यहाँ पे तेईस सौ का मिल जाएगा विद लाइफ टाइम एक्सेस के साथ। एंड इसी के साथ साथ ये कोर्स जीरो ईयर से मतलब कि फ्रेशर से लेकर फोर से फाइव ईयर तक के लाइक एक्सपीरियंस बंदों के लिए भी है। तो अगर अगर आपको ब्लेंडर चलाते हुए दो से तीन साल भी हो गए तब भी आप इस कोर्स को ले सकते हैं और अपनी स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं। उसके बाद आपको जस्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है जस्ट यहाँ पे करिकुलम पे। करिकुलम पर जाने के बाद आपको just Blender basic advance promotional video पर क्लिक करना है और जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहीं डिस्क्रिप्शन में हमारा Deepak Graphics स्टोर का यहाँ पे गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाएगा। आपको जिसको क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद यहाँ से आप डायरेक्टली उस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो अब मैं बताता हूँ आप कैसे कर सकते हो ब्लेंडर में compositing. तो उसके लिए आपको क्या करना है, बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक फाइल है कुछ इस टाइप की, एंड ये हमारा एनिमेटेड कैमरा है। उसमें हमारा एक नहीं बहुत सारे कैमरे लगे हुए हैं। तो वो पूरा फाइल का सेटअप है, आप इसमें अच्छे से animation भी क्रिएट कर सकते हो। एंड ये फाइल आप सबके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप इसको प्लीज़ डाउनलोड कर लें वहाँ से। ठीक है, उसमें एक नहीं बहुत सारे कैमरे एनिमेटेड हैं। देखो अगर मैं इस कैमरे के अंदर स्विच करता हूँ, आपको just control and zero press करना है, आप उस कैमरे में स्विच कर जाएंगे। ये देखिए, तो काफ़ी मतलब कूल फाइल है ये। ठीक है, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। और जैसे हमारा ये वाला कैमरा है, इसको अगर आप कंट्रोल जीरो करेंगे तो इसका टॉप व्यू ये दिखा रहा है बेसिकली। यहाँ से देखिए, ये देखिए, ये कुछ इस टाइप से एनिमेट है। ऑलराइट, एंड इसी के साथ साथ और कौन सा कैमरा हमारा एनिमेट है, ये वाला आपने देख ही लिया है। एंड ये वाला भी काफ़ी कूल है, इसको पीछे से लेता है बेसिकली शॉट, ये देखिए। ऑलराइट, ठीक है, तो आप इस बेसिकली फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम बात करने वाले हैं असली compositing के बारे में बेसिकली कि कैसे हम ब्लेंडर में कर सकते हैं compositing. तो मैं इस वाले कैमरे में आ जाता हूँ और यहाँ पे हम कोई सा भी एक एंगल बेसिकली रेंडर कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे ये वाला एंगल सही लग रहा है, मैं इसको रेंडर कर देता हूँ। ठीक है, बिकॉज compositing करने के लिए आपको पहले एक रेंडर तो ज़रूर चाहिए होता है, तभी आप compositing कर सकते हैं। ठीक है ना, तो मैं एफ ट्वेल्व प्रेस करूँगा यहाँ पे।
एंड जैसे मैं एफ ट्वेल्व प्रेस करूँगा यहाँ पर रेंडर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरे को एंड गाइस यहाँ पर रेंडर हमारा हो चुका है। यहाँ पे जो आप लाइटिंग वगैरह देख रहे हैं, ये वाले इस टाइप की जो यहाँ पे रिफ्लेक्शन वगैरह आ रहा है, ये इसलिए आ रहा है क्योंकि बेसिकली यहाँ पे आप देखेंगे तो ऊपर हमने यहाँ पे ये देखिए लाइटें लगा रखी हैं कुछ इस टाइप की, तो ये लाइटों का यहाँ पर रिफ्लेक्शन आ रहा है। बेसिकली मैं आपको रेंडर बताता हूँ यहाँ पे, ये देखिए, तो इस लाइट का बेसिकली रिफ्लेक्शन है। ऑलराइट, अब आपको क्या करना है, जैसे ही आपका रेंडर हो जाए तो आपको डायरेक्टली जाना अपने compositing में। एंड यहाँ पे आपको देखो कुछ ऑलरेडी सेटअप दिख रहा है, तो पहले मैं आपको समझा देता हूँ बेसिकली जब पहली बार आप compositing खोलते हैं तो किस टाइप का दिखता है basically. So guys for example मान लो हमारा यहाँ पे ये एक सीन है, मैंने यहाँ पे क्या किया, जीरो प्रेस किया एंड जीरो प्रेस करने के बाद मैंने इसको रेंडर किया। रेंडर करने के बाद मैंने यहाँ पे इसको रेंडर कर लिया। जैसा मैंने आपको बोला था कि कंपोजिटर यूज़ करने के लिए आपको रेंडर चाहिए होगा। अब डायरेक्टली आप जाएंगे कंपोजिटर में, ठीक है ना। तो जब आप पहली बार कंपोजिटर ऑन करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जस्ट यूज नोड पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यूज नोड पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपका रेंडर होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। अगर आपने कोई रेंडर नहीं ले रखा होगा ना, यहाँ पे वो रेंडर नहीं दिखाई देगा। उसके बाद गाइस बेसिकली अभी आपको रेंडर यहाँ दिख रहा है पर आपको यहाँ पे कंपोजिटर में नहीं दिख रहा, तो आप क्या करेंगे, इस कंपोजिटर को यहाँ से यहाँ रखेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक नोड लगाएंगे, व्यूअर नोड, ठीक है। जैसे आप इसने व्यूअर नोड आप यहाँ पे लेके आए, आपने जैसे यहाँ पे ऐसे क्लिक किया, ठीक है, ऐसे क्लिक किया एंड उसके बाद आप इस इमेज को इस व्यूअर नोड पर लगा देंगे और जैसे आप इसको लगाएंगे तो आपका बेसिकली यहाँ आप देखेंगे कि वो जो आपका रेंडर है वो यहाँ पे बेसिकली शो होने लग गया। तो आप समझ गए होंगे जब पहली बार आप बेसिकली compositing करेंगे तो आपको किस टाइप का यहाँ पे बेसिकली सेटअप करना पड़ेगा। तो अब मैं चलता हूँ दोबारा से कार वाले सीन में। और लेट्स यहाँ पे हमने ऑलरेडी ये चीज़ करके रखी हुई थी। फिलहाल मैं क्या करता हूँ, इन सबको यहाँ पे मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। जैसे व्यूअर नोड में हटा देता हूँ, कंपोजिटर का ये ग्लेयर हटा देता हूँ, ठीक है, और ये भी मुझे नहीं चाहिए, यस, अब ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम लगाएंगे एक व्यूअर नोड, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे यहाँ पर जाएंगे और एक व्यूअर नोड लगा देंगे ताकि हमारा, जैसे मैं व्यूअर नोड पे गया, मैंने इमेज को यहाँ पे क्लिक किया इमेज के साथ, और ये वाली इमेज मैंने compositing के साथ भी कर दी। अब मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताता हूँ, जो ये इमेज है एक तो हमने व्यूअर पे लगाई और एक हमने कंपोजिटिंग वाले पे लगाई। क्यों लगाई? देखो व्यूअर पे तो सिर्फ खाली यहाँ पे व्यूअर दिखता, पर कंपोजिटर क्या होता है, जो फाइनल रेंडर हमको दिखेगा तो सारी compositing वगैरह जो है वो भी हमको इसमें दिखेगी, इसलिए हमने ये वाला लगाया, ठीक है ना। दूसरा बेसिकली क्या, अगर आपको बेसिकली अपनी रेंडर को जूम करना तो आप वी प्रेस करेंगे तो वी से ये जूम आउट होता है और ऑल्ट we से ये बेसिकली जूम इन होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। उसके बाद अब मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हमको इसमें कुछ कलर करेक्शन वगैरह करनी है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे शिफ्ट ए प्रेस करेंगे नॉर्मली, और यहाँ पे देखो बहुत सारे इनपुट्स हैं। देखो मैं आपको पहले बता दूं, यहाँ पे जो इनपुट है, यहाँ पे देखो इतने सारे इनपुट्स हैं, यहाँ पे आप कोई भी इमेज लेके आ सकते हैं, कोई भी बुक इमेज लेके आ सकते हैं, ठीक है ना। बहुत सारे यहाँ पर टेक्सचर्स वगैरह, मूवी क्लिप वगैरह, या फिर आप सीन से कुछ उठाना चाहते हो सीन से भी उठा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो आउटपुट है कि आउटपुट में देखो यहाँ पर ऑलरेडी कंपोजिटर है और व्यूअर नोड है, ठीक है, और फाइनल आउटपुट आप लगा सकते हो, फिलहाल इसको हम यूज नहीं करेंगे। अभी हम बात करने वाले कलर पे, तो हम कलर पर जाएंगे और यहाँ पे हम कलर में लेके आएंगे कौन सा, बेसिकली हम एडजस्ट में जाके ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट ले आते हैं पहले। तो मैंने यहाँ पे ऐड किया और ब्राइटनेस कंट्रास्ट आ गया। अब आपको ध्यान रखना है, आपको ना इस पे अगर लगाएंगे आप, जैसे आपने इस पे लगाया और कोई भी चीज़ आप इंक्रीज डिक्रीज करेंगे तो आपको दिखेगा नहीं, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, इस पे तो लगाना ही लगाना है, इसी के साथ साथ जो आपका बेसिकली ये नोड है आप इसको यहाँ भी लगा सकते हो, ठीक है ना। तो अब देखो क्या होगा, अब जैसे आपने यहाँ लगाया तो अब मैं अगर इसकी ब्राइटनेस बढ़ाता हूँ तो हमको देखो सीन में ब्राइटनेस बढ़ते हुए दिख रही है। अगर मैं कॉन्ट्रास्ट बढ़ाता हूँ तो हमको देखो कॉन्ट्रास्ट बढ़ते हुए दिख रहा है। तो बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि अभी आपको सीन में देखने के लिए तो व्यूअर नोड के साथ सब चीज़ें जोड़नी पड़ेंगी, बट जब आपका काम हो जाएगा उसके बाद आप फाइनल कंपोजिटर लगा सकते हो, ठीक है ना। तो आपने जैसे ये किया, मैं क्या करता हूँ इसको यहाँ रखता हूँ, इसको यहाँ रखता हूँ, ठीक है। और मान लो थोड़ी सी मैं ब्राइटनेस बढ़ा रहा हूँ, हल्की सी ब्राइटनेस, ज़्यादा नहीं, और हल्का सा मैं कॉन्ट्रास्ट बढ़ा रहा हूँ, दैट्स इट। उसके बाद मैं यहाँ पे एक और नोड लेके आता हूँ जो हम लेके आएंगे एडजस्ट में जाके कलर करेक्शन। तो ये नोड मुझे काफ़ी सही लगता है, तो मैंने यहाँ पे कलर करेक्शन डायरेक्टली व्यूअर पे लगा दिया है, ठीक है। और फाइनल हमारा इसके साथ अभी कनेक्ट नहीं है, आप चाहते हो इस फाइनल के साथ भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं, पर अगर ये इसके साथ कनेक्ट है तो ऑलरेडी वो उसके साथ ऑटोमेटिक दिखेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बेसिकली सेचुरेशन को थोड़ा सा चेंज करता हूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पे चीज़ें सेचुरेशन में थोड़ा चेंज हो रही है। हाईलाइट्स को चेंज करता हूँ, जैसे हल्का सा कॉन्ट्रास्ट चेंज करूँगा, नहीं ज़्यादा हो गया, तो एक सेकेंड इसको मैं वन पे रखता हूँ पहले। यस, ये वाला कॉन्ट्रास्ट चेंज पे देखते हैं, ठीक है। गामा हमको चेंज नहीं करना होता है, दैट्स इट। हल्का सा हमने ये चेंज करा। उसके बाद ग्रीन्स नहीं चाहिए हमको, तो यहाँ फिलहाल हमारा ये काम हो चुका है। अब यहाँ पे मैं एक और लेके आऊँगा बेसिकली कलर आउटपुट, वो हमारा होता है बेसिकली एडजस्ट में जाके ह्यू एंड सेचुरेशन, या फिर आर जी बी कर्व भी आप लेके आ सकते हो। मैंने आर जी बी कर्व यहाँ पर लगा दिया, एंड आर जी बी कर्व काफ़ी यूजफुल होता है। मैं देखो यहाँ पर आपको लगा के दिखाता हूँ। मैंने इसको हल्का सा ऐसा ऊपर को किया, ये देखिए इससे काफ़ी अच्छा हमारा इफेक्ट क्रिएट होता है। ये देखिए, ज़्यादा नहीं, फेक नहीं लगना चाहिए, बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। ज़्यादा डार्क हो गया, दैट्स इट, ठीक है। इतना करने के बाद यहाँ पे मैं एक लेके आऊँगा ग्लेयर। बेसिकली मैं यहाँ पे लेके आया ग्लेयर, एंड ग्लेयर नोड में यहाँ लगा दूंगा। अब देखो जैसे मैं ग्लेयर नोड लेके आया तो यहाँ पर देखो स्पार्कल से बनने स्टार्ट हो गए हैं। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे स्ट्रीक को चेंज करूँगा एज अ फॉग ग्लो। आप देख सकते हो किस टाइप का होगा। यहाँ से बेसिकली इसका मैं थ्रेशोल्ड बढ़ाऊंगा, तो जितना मैं थ्रेशोल्ड बढ़ाऊंगा उतना बेसिकली क्या होगा, इसकी लाइटिंग कम होती है, और जितना मैं थ्रेशोल्ड को कम करूंगा उतनी लाइटिंग इसकी ग्लो होती है। ये देखो, तो हम इसको रखेंगे वन के अप्रोक्स, इतना काफ़ी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं एक और नोड लेके आने वाला हूँ, कलर में जाके आ, कलर बैलेंस, और मैं इसको लगा दूंगा इससे पहले। अगर मैं इससे पहले लगाऊंगा तो जो लाइट्स के कलर हैं बेसिकली वो भी हमारे यहाँ पे चेंज होंगे। ये देखो, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे कुछ कलर बैलेंस करता हूँ अच्छे से सीन में। फॉर एग्जांपल ज़्यादा डार्क नहीं करना, ये ज़्यादा डार्क हो रहा है, ठीक है। उनको ब्लू टोन चाहिए, ब्लू टोन नहीं चाहिए, हल्की सी रेड टोन, दैट्स इट। और हल्का सा मैंने यहाँ पे ये कर दिया, ज़्यादा नहीं करना, बहुत माइनर माइनर आपको देखना है, ज़्यादा नहीं उठाना है, दैट्स इट, लुकिंग परफेक्ट। थोड़ा सा इसको डाउन करना ही पड़ेगा मुझे कुछ, ठीक है, ऑलराइट। तो ये कूल हो गया। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का हमारा बेसिक यहाँ पे हमने compositing कर दी है, ठीक है। तो अगर मैं आपको ये दिखाऊं कि ये पहले कुछ दिखता था हमारा।
ऐसा, ठीक है। जब हमने पहले निकाला था, हमने रेंडर निकाला था, मैं कंट्रोल जेड करूँ तो अभी दिख रहा है कुछ ऐसा, ठीक है ना। अभी इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बताने वाला हूँ कि आप जो कंपोजिटर है ना, बेसिकली आपने यहाँ करा, अब आप देखना चाहते हो कि मेरे ना डायरेक्ट स्क्रीन पे ही ये दिख जाए। जैसे मैं यहाँ रेंडर व्यू में हूँ, ठीक है, रेंडर व्यू में आने के बाद यहाँ से मैंने डिनॉइजर ऑन करके रखा हुआ है ऑलरेडी। तो मैं चाहता हूँ मेरा जो compositing है जो मैंने वहाँ करी है वो मुझे यहीं दिख जाए सीन में। तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे इस वाले सेक्शन पे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको देखो यहाँ पे ऑप्शन मिला है कंपोजिटर का। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है कैमरा। जैसे मैं कैमरे पे करूँगा तो यहाँ पे आपको दिखने लग गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या होता है ना कि जो लाइट है वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रही है, इसलिए हमारा जो ग्लो है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे दिख रहा है बेसिकली, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी लाइट है वो लाइट के साथ रिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है। मैं ऑलवेज करूँगा तो क्या होगा, अगर मैं सिर्फ कैमरा करता हूँ तो सिर्फ ये कैमरे में दिखेगा, बाहर नहीं दिखता। बट अगर मैं यहाँ पे ऑलवेज पे क्लिक कर दूंगा फॉर एग्जांपल, तो ऑलवेज मतलब ये बाहर भी दिखेगा हमको, देखो, ठीक है ना। अब जो यहाँ पे बेसिकली ग्लो है, अब मैं इसको देखो ठीक करके दिखाता हूँ आपको। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, स्प्लिट करूँगा स्क्रीन को, यहाँ पे मैं लेके आऊँगा एज अ कंपोजिटर, ये मैं कंपोजिटर ले आया। अब जो हमारा ग्लो है बेसिकली मैं कैमरा एंगल में जा रहा हूँ, ठीक है। अब जो हमारा ग्लो है वो कहाँ पर है, ये रहा। तो इसका जो थ्रेशोल्ड है बेसिकली वो मैं थोड़ा सा कम करता हूँ, ठीक है ना। और जिसका साइज है उसको मैं थोड़ा कम करता हूँ, थोड़ा और, और इसका थ्रेशोल्ड थोड़ा सा और कम करता हूँ। अब देखिए अब ये ठीक लग रहा है। सिक्स इज द लास्ट, ठीक है ना। मिक्स करते हैं थोड़ा सा ताकि ज़्यादा नहीं, बस इतना ही करेंगे, ठीक है। और थ्रेशोल्ड हम इसको और थोड़ा कम करेंगे, सॉरी मतलब बढ़ाएंगे, जितना बढ़ाएंगे उतना कम होगा, जितना कम करेंगे उतना बढ़ेगा। परफेक्ट, ठीक है ना। तो अब होता क्या है कि यहाँ पे जो हम देख रहे थे कंपोजिटर में, यहाँ पे क्या था बेसिकली सिर्फ हमको एक इमेज पे हम compositing कर रहे थे। यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा लाइट दिख रही थी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वो जो लाइट्स है वो भी हमारे इफेक्ट कर रही थी, इसलिए यहाँ पे दिख रहा था, ठीक है ना। बट आप रियल टाइम देखेंगे तो ज़्यादा मज़ा आता है, बिकॉज रियल टाइम में आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर होती हैं। और जैसे ही आपका ये हो जाता है तो उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से एफ ट्वेल्व प्रेस करना है। तो यहाँ पे हमारा रेंडर हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे आप जैसे आपने एफ ट्वेल्व प्रेस करना है तो देखेंगे आपकी बेसिकली आपका ना रेंडर जो आपने जो भी इफेक्ट इसमें लगाए थे वो दिखे नहीं। क्यों नहीं दिखे? बिकॉज यहाँ पे आप रेंडर रिजल्ट में, जैसे आप रेंडर पर जाके यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, आप सर्च करें व्यूअर नोड, तो आप देखेंगे आपका व्यूअर नोड वाला इफेक्ट आपको दिखेगा और उस फाइल को आपको यहाँ पे सेव करनी है, ठीक है ना। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ और है कि आप जो भी आप यहाँ पे ऑब्जेक्ट लेके आएंगे, सब कुछ जो भी आप उसमें बेसिकली चेंजेस करेंगे, कुछ भी करेंगे, तो आपका जो compositing है वो ऑटोमेटिक ही इस पर लग जाएगा, ठीक है ना। आपको बार बार compositing में जाके चेक नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक ही compositing आपका यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा कुछ छोटा सा बेसिक है compositing का। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप एक 3D मॉडलर हो, अगर आप एक लाइक लाइटिंग आर्टिस्ट हो या फिर आप एक एनिमेटर हो, तो इन सब चीज़ों में आपको कलर करेक्शन करना बहुत ज़रूरी होता है। आप चाहते हैं कि थोड़ा बहुत हम 3D से ही रेंडर करके उसमें अच्छे से कलर वगैरह करके ले जाएं, तो जी हाँ, इस तरीके से आप बेसिकली अपने मॉडल को कलर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा रेंडर इमेज है, इसको आप जैसे यहाँ पे व्यू नोड पर जाएंगे तो आपको उसका फाइनल आउटपुट यहाँ पे दिखने लग जाएगा।
ठीक है गाइस, सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई कैसे हम बेसिकली compositing कर सकते हैं। अगर आपको और ऐसी compositing की एडवांस वीडियो चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें, हम डेफिनेटली इसकी और एडवांस वीडियो आपके लिए बनाएंगे। एंड अगर आप भी सीखना चाहते हैं ब्लेंडर इन डेप्थ में तो हमारा कोर्स ले सकते हैं, Blender basic to advance course. अभी इस पर ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है, डी जी ट्वेंटी कोड यूज़ करेंगे तो आपको उनतीस सौ का कोर्स यहाँ पर तेईस सौ का मिल जाएगा। एंड उसके बाद आइए कोर्स को ज्वाइन करिए और हमारे साथ लाइव कनेक्ट होने की अपॉर्चुनिटी। एंड अगर आप में से कोई भी हमसे Personal Training लेना चाहता है तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, हम डेफिनेटली वहाँ पर आपको कनेक्ट करेंगे और बाकी सब डिटेल्स भी आपको फ़ोन पे देंगे। तो इस लेसन के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care, stay home guys and love you all.